हेलो बच्चों, आज हम करेंगे बच्चों 10.2 का question number five. Question number one से फोर तक पहली वीडियो बनाइए बच्चों। तो ये सेकंड वीडियो है 10.2 की। इसमें क्वेश्चन है बच्चों, find the scalar and vector component of the vector with initial points and terminal point. अगर हमें इनिशियल और टर्मिनल पॉइंट गिवन है बच्चों तो उसका स्केलर और वेक्टर कंपोनेंट हमें निकालना है। तो सबसे पहले हम पोजीशन वेक्टर बनाएंगे बच्चों। तो पोजीशन वेक्टर बनाने का फॉर्मूला क्या होता है, जो भी पॉइंट्स हमें गिवन है X one Y one X two Y two, ठीक है बच्चों। तो इसका फॉर्मूला है X two minus X one I cap plus Y two minus Y one J cap. तो हमारा एक्स वन है बच्चों यहाँ पर टू और एक्स टू है हमारा माइनस फाइव, तो ये हो जाएगा minus five minus two I cap plus Y two minus Y one यानी सेवन, और ये वाई वन हमारा है वन, तो ये हो जाएगा seven minus one J cap, तो ये हो जाएगा हमारा minus five minus two minus seven I cap plus छः जे कैप सिक्स जे कैप, ठीक है बच्चों। तो वेक्टर कंपोनेंट्स इसमें हमारे हो जाएंगे minus seven I cap and six J cap, और स्केलर कंपोनेंट्स बच्चों इसमें हो जाएंगे माइनस सेवन एंड सिक्स, ठीक है बच्चों, क्योंकि स्केलर कंपोनेंट्स में हम आई जे को नहीं लेते। इसके बाद में सिक्स सम में बच्चों, सिक्स सम में हमें ए वेक्टर दिए हुए हैं, A vector B vector and C vector, और इस सम में हमें इनका सम निकालना है बच्चों। तो सम निकालने का फॉर्मूला होता है A vector plus B vector plus C vector. तो इन तीनों को हमें प्लस कैसे करना है बच्चों, तो इसमें क्या होता है कि जैसे ये आई का कंपोनेंट है तो कोफिशिएंट ऑफ आई ले लो बच्चों। तो यहाँ पर आई का कंपोनेंट वन है, यहाँ माइनस टू है और यहाँ वन है, तो हम लिखेंगे one minus two plus one I cap plus, यहाँ जे का कंपोनेंट माइनस टू है बच्चों, तो माइनस टू, यहाँ फोर है और यहाँ माइनस सिक्स है, four minus six J cap plus यहाँ पर के का कंपोनेंट बच्चों वन है तो वन प्लस फाइव, यहाँ माइनस सेवन है इंटू में क्या कैप। इन बच्चों को इन्हें सॉल्व करो बच्चों, तो हो जाएगा वन प्लस वन और ये टू में से टू गए जीरो आई कैप हो जाएगा बच्चों, और ये हो जाएगा सिक्स और टू एट, एट में से फोर गए तो आपका हो जाएगा फोर हो जाएगा बच्चों माइनस फोर जे कैप, और ये हो जाएगा फाइव और six minus one K cap, ठीक है बच्चों। तो ये हो जाएगा आपको इसको लिखेंगे तो माइनस फोर जे कैप हो जाएगा और माइनस के कैप हो जाएगा, ठीक है बच्चों। तो ये हमारा आ गया vector A plus B plus C का आंसर, ठीक है बच्चों। तो प्लस करने के लिए, कभी भी प्लस करने के लिए आए वेक्टर्स को, तो उसमें क्या करते हैं कि जो आई का कंपोनेंट होता है उन सबको प्लस करते हैं, जे के कंपोनेंट्स को करते हैं और के के कंपोनेंट्स को करते हैं, ठीक है बच्चों। तो ये आई वाले में आई लिख देते हैं, जे वाले में प्लस करके जो भी आता है उसके बाद में जे लिखते हैं और के वाले में के लिख देते हैं, ठीक है बच्चों। इसके बाद में आपका सम है कि आपको यूनिट वेक्टर निकालना है, फाइंड द यूनिट वेक्टर।
In the direction of the vector. तो आपको एक वेक्टर गिवन है और उसी के डायरेक्शन में ना आपको एक यूनिट वेक्टर निकालना है। तो बच्चों, तो यूनिट वेक्टर का फॉर्मूला क्या होता है कि कोई भी आपको वेक्टर गिवन है उसका आपको मैग्नीट्यूड निकालना है बच्चों। तो मैग्नीट्यूड का फॉर्मूला तो पहले ही बता चुके हैं। तो आई कंपोनेंट वन है बच्चों तो वन स्क्वायर हो जाएगा, जे भी वन है और के जो है के का कंपोनेंट टू है बच्चों तो टू स्क्वायर हो जाएगा। तो ये हो जाएगा one plus one plus two two जो four, four five six, six root हो गया बच्चों। ठीक है बच्चों, तो ये हो जाएगा unit vector, unit vector of A. तो ये हो जाएगा आपका ए वेक्टर अपॉन में ए का मैग्नीट्यूड, यानी कि ए वेक्टर आपका है I plus J plus two K upon में रूट सिक्स। तो ये हो जाएगा आई अपॉन में root six, J root six and two K root six. ठीक है बच्चों, तो ये हो गया आपका unit vector of the given vector. ठीक है बच्चों, ये क्वेश्चन नंबर सेवन का आंसर हो गया आपका। इसके बाद में आता है आपका find the unit vector in the direction of vector P Q. नहीं, पी क्यू आपको इसमें क्या है बच्चों कि आपको P Q position vector given नहीं है, इसमें आपको दो पॉइंट दिए हुए हैं जो एक पी है और एक क्यू है। तो इसका आपको क्या करना है, यूनिट वेक्टर बनाना है। तो ये भी सम सेम इसी की तरह होगा, लेकिन इसमें क्या है पी क्यू पॉइंट है, तो पहले हम पी क्यू पोजीशन वेक्टर निकालेंगे बच्चों। तो पोजीशन वेक्टर का निकालने का फॉर्मूला तो हम पहले ही जान चुके हैं। तो ये हो जाएगा X two minus X one I cap plus Y two minus Y one J cap plus Z two minus Z one K cap. तो इस तरह से हम पी क्यू को पोजीशन वेक्टर निकाल देंगे। तो unit vector of P Q क्या हो जाएगा बच्चों, सेम प्रोसीजर जो हमने सेवन में किया है, पी क्यू पोजीशन वेक्टर ऊपर लिखेंगे बच्चों और पी क्यू का मॉड जो है वो से इसको डिवाइड कर देंगे, तो ये आ जाएगा हमें unit vector of direction of P Q. ठीक है बच्चों, फाइंड ए वेक्टर, इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर टेन कि find a vector in the direction five I minus J plus two K which has magnitude eight unit. मतलब इस सब में क्या है कि यूनिट, यूनिट वेक्टर निकालना तो हम जान गए हैं बच्चों, और इसमें क्या है कि जो हमें यूनिट वेक्टर बनाना है, एक वेक्टर बनाना है, उसकी यूनिट जो है वो एट होनी चाहिए। ठीक है बच्चों, तो इसमें क्या करना है, हमें सेम प्रोसीजर करना है। इसमें भी हमें जो वेक्टर गिवन है उसका हमें मॉड निकालना है बच्चों। तो ये हो जाएगा five square plus one square plus two square, sorry यहाँ माइनस वन का स्क्वायर आएगा, तो हो जाएगा twenty five one four thirty आ गया बच्चों रूट में। ठीक है बच्चों, अब ये हमारा जो, अब इसको यूनिट वेक्टर बना लेते हैं, यूनिट वेक्टर ऑफ ए। तो ए वेक्टर का यूनिट वेक्टर क्या जाएगा बच्चों, तो ये जो five I minus J plus two K cap upon में रूट थर्टी आ गया बच्चों। ये तो हमारे यूनिट वेक्टर बनाने का तरीका है। अब इसमें हमने क्या करना है कि एक वेक्टर लेना है, a vector of eight unit. अब हम इसी वेक्टर से एक ऐसा वेक्टर बनाएंगे जिसकी यूनिट जो है वो एट है बच्चों। तो ये तो एक यूनिट वेक्टर है, तो इसको हम एट से मल्टीप्लाई कर देंगे, एट से मल्टीप्लाई कर देंगे अपॉन में रूट थर्टी। तो ये हमारा आ जाएगा एक वेक्टर जो इसका जो यूनिट है वो एट है। ठीक है बच्चों, तो इसको मल्टीप्लाई कर देंगे तो एट फाइव जा forty eight j cap, eight two जा सिक्सटीन के कैप अपॉन में root thirty, root thirty, root thirty. This is the answer of this question. ठीक है बच्चों, इसके बाद में आते हैं हमारा एक वेक्टर गिवन है, show that the vector this and this are collinear. तो इसमें हमें कोलिनियर प्रूव करना है बच्चों। तो कोलिनियर वो होते हैं जिनकी डायरेक्शन सेम होती है, मतलब जो एक ही लाइन में पॉइंट्स हो उन्हें कोलिनियर कहते हैं। ठीक है बच्चों, तो इसमें हमारा जो वेक्टर है two i minus three j plus four k और minus four i plus six j minus eight k है बच्चों। तो इसमें से हम देखो यहाँ फोर सिक्स एट है, तो इनमें सब में से टू कॉमन आ रहा है, तो माइनस टू हम कॉमन ले सकते हैं। तो यहाँ आ जाएगा two i minus three j plus four k. आप बच्चों ध्यान से देखो, अब two i minus three j plus four k, two i minus three j plus four k, तो ये यूनिट वेक्टर, ये तो वेक्टर दोनों सेम ही आ रहे हैं। ठीक है बच्चों, तो इसका मतलब क्या है कि vector A and B are collinear. क्या है? कोलिनियर है, सेम डायरेक्शन उनकी, सेम डायरेक्शन है। सेम डायरेक्शन क्यों है बच्चों? क्योंकि components of I j and k are equal. इसमें आई का कंपोनेंट टू है, जे का थ्री है, सॉरी माइनस थ्री है, यहाँ प्लस फोर है, तो यहाँ भी टू है, माइनस थ्री एंड फोर है। तो बच्चों इनका डायरेक्शन सेम है, तो इसका मतलब ये क्या है? कोलिनियर पॉइंट्स है, these points are collinear. ठीक है बच्चों, thank you बच्चों।